वाय गुरुदा खाल्चा, वाय गुरुदी फते, केंद्रियम मंत्री मंडल के मेरे सहयोगी गण, राज्यों के मुक्यमंत्री गण, विबिन सम्मानि समस्ताओं के चैर्मेन और प्रसिडेंट, डिप्लोमेट्स, देश बर से जुड़े, विशे इस रुप से इसकारकम के साथ आए हुए बालक बालिक आए, अन्यसर भी महानुभाओ, देवी और सजनों, आज देश पहला वीर बाल दिवस मना रहा है, जिस दिन को, जिस बलिदान को, हम पीडियों से याद करते आए हैं, आज एक राष्ट के रूप में, उसे एक जूट नमन करने के लिए, एक नई शुरुवात हुई है, सहीदी सप्ता, और ये वीर बाल दिवस, हमारी सीख परंपरा के लिए, भावों से भरा जुरूर है, लेकिन इससे, आकास जैसी, अनन्त प्रेरणाय भी जुड़ी है, भीर बाल दिवस, हमें याद दिलाएगा, कि शौरी की पराकास्ता के समय, कम आयों, माइने नहीं रखती है, बीर बाल दिवस, हमें याद दिलाएगा, कि दस गुरू का योगदान क्या है, देश के स्वाविमान के लिए, सिख परंपरा का बलिदान क्या है, बीर बाल दिवस, हमें बताएगा, कि भारत क्या है, भारत की पहचान क्या है हर साल बीज बाल दिवस का ये पुन्य अवसर हमें अपने अतीद को पहचानने और आने वाले भविश का निर्मान करने की प्रेरणा देगा भारत की युवाबिडी का सामर्त क्या है भारत की युवाबिडी ने कैसे अतीत में देश की रक्षा की है मानुता के कितने गोर प्रगोर अंदकारों से हमारी युवा पीडी ने भारत को बाहर निकाला है वीर वाल दिवस आने वाले दशकों और सद्यों के लिए ये उद्गोश करेगा मैं आज इस अवसर पर वीर साहिब जाजों के चरणों में नमन करते हुए उन्हें कृतग्य सद्धान लिए अर्पित करता हूँ इसलिए मैं अपनी सरकार का सहुभाई की मानता हूँ कि उसे आज 26 दिसंबर के दीन को वीर बाल दिवस के तौर पर गोशिद करने का मौका मिला मैं पिता दसबेज गुरु गोविन सीजी और सभी गुरुओं के चरणों में भी भक्ति भाव से प्रणाम करता हूँ मैं मात्रु शक्ती की प्रतीक माता गुजरी के चरणों में भी अपना सीज जुखाता हूँ साथियों विश्व का हजारों वर्षों का इतिहास कुरुता के एक से एक खौपनाक अध्यायों से भरा है इतिहास से लेकर किवन्दियों तक हर कूर चहरे के सामने महानायकों और महानायकाओं के भी एक से एक महान चरित्र रहे लेकिन ये भी सच है कि चमकोर और सरहिंद के युत्मे जो कुछ हुआ वो भूतों न भविशती था यतीत हजारों वर्ष पुराना नहीं है कि समय के पहियों ने उसकी रेखाओं को दुद्रा कर दिया ये सब कुछ इसी देश की मिट्टी पर केवल तीन सभी पहले हुआ एक और थार में कट्रता और उस कट्रता में अंधी इतनी बड़ी बुगल सल्तरयत दूसरी और ग्यान और तपश्या में तपे हुए हमारे गुरु भारत के प्राचीन मानविय मुल्यों को जीने वाली परंपरा एक और आतन की पराकास्टा तो दूसरी और अध्यात्म का शिर्ष एक और मजभी उन्माद तो दूसरी और सब्में इस्वर देखने वाली उद्यारता और इस सब के बीच एक और लाखों की फोज और दूसरी और अकेले होकर भी नीडर खड़े गुरु के वीर साहब जादे वीर साहब जादे किसी दम की से डरे नहीं किसी के सामने जुके नहीं जोरावर्ची साहब और फतेशी साहब दोनों को दिवार में जिन्दा चुनवा दिया गया एक और नुसंस्दा ने अपनी सभी सिमाए तोर दी तो दूसरी और धैरिया शारिया पराक्रम के भी सभी प्रतिमान तूड गए साहिब जादा अजीद सीग और साहिब जादा जुजार्थी ने भी बहदूरी की वो मिसाल कायम की जो सदियों को प्रेणा दे रही है भाई यो और बहनों जिस देश की विरासत ऐसी हो जिसका इतिहास ऐसा हो उसमें स्वाभावी कृप से स्वाभी मान और आत्म विश्वास कूट कूट कर भरा होना चाहिए लेकिन दुर्भाग्य से हमें इतिहास के नाम पर वो गड़े हुए नेरेटिव बताए और पढ़ाए जाते रहे जिन से हमारे भीतर हीन भावना पैदा हो बावजुदिस के हमारे समाज ने हमारी परंपराओं ने इन गवरव गाथाओं को जिवन्त रखा साथियों अगर हमें भारत को भविश्य में सफलता के सिखरों तक ले जाना है तो हमें अतीत के संकुचीत नजरियों से भी आजाद होना पड़ेगा इसलिए आजादी के अमरित कालवें देश ने गुलामी की मानसिक्ता के मुक्ति का प्रण फूंका है बीर बाल दिवस देश के उन पंच प्राणों के लिए प्राण वायू की तरह है साथियों इतनी कम उम्र में साब जादों के इस बलीदान में हमारे लिए एक और बड़ा उपदेश छिपा हुआ है आप उस दोर की कलपना करिए आवरंग जेब के आतंग के खिलाब भारत को बदलने के उसके मनसुबा के खिलाब गुरुगोविन सीजी पहाड की तरक खड़े थे लेकिन जोरावर्ची साब और फतेशी साब जैसे कम उम्र के बालकों से आवरंग जेब और उसकी सल्तनत की क्या दुश्मनी हो सकती थी दुन दिर्जोस बालकों को दिवार में जिन्दा चुनवाने जैसी दरिन की क्यों की गई वो इसलिए क्यों की आवरंग जेब और उसके लोग गुरुगोविन सीजी के बच्चों का धर्मा तलवार के दम पर बदलना चाहते थे जिस समयर में जिस रास्त में उसकी नई पीड़ी जोर जुल्म के आगे गुटने टेक देती है उसका आत्म विस्वास और भविश्य अपने आत्म बन जाता है लेकिन भारत के वो बेटे वो वीर भारत मौट से भी नहीं गवराए वो दिबार में जिन्दा चुन गए लेकिन उन्होंने उन आतताई मनसुबों को हमेशा के लिए तफन कर दिया यही किसी भी रास्त के समर्तिवा का सामर्त होता है युआ अपने साहच से समय की धारा को हमेशा के लिए मोर देता है इसी संकल्प शक्ति के साथ आज भारत की युआ पीडी भी बेश को नई उचाई पर ले जाने के लिए निकल पड़ी है और इसलिए अब 26 दिसम्बर को वीर बाल दिवस की भूमिका और भी एहम हो गई है साथियों सिख गुरु परंपरा केवल आस्ता और अध्यात्म की परंपरा नहीं है ये एक भारत स्रेष्ट भारत के विचार का भी प्रेरणा पुंज है हमारे पवित्र गुरु गरंद साब से बड़ा इसका उदारन और क्या हो सकता है इसमें सिख गुरुओं के साथ साथ भारत के अलग-अलग कोणों से पंदरा संतों और चौदा रचनाकारों की बाणी समाईत है इसी तरह आप गुरु गोविन सिंजी की जीवन यात्रा को भी देखिए उनका जन्मा पुर्वी भारत में पट्नाबे हुआ उनका कारे खेत्रा उत्तर पस्तीमी भारत के पहाड़ी अंचलों में रहा और उनकी जीवन यात्रा महराष्ट में पुरी हुई गुरु के पंच प्यारे भी देख के अलग-अलग हिस्सों से थे और मज़े तुगर्व है कि पहले पंच प्यारों में एक उस धर्ती से भी था द्वारिका से गुजरात से जहां मुझे जन्मा लेने का सोभवाग मिला है ग्यक्ति से बड़ा विचार विचार से बड़ा राष्टर राष्टर प्रथम का ये मंत्र गुरु गोविन सीजी का अतल संकल पता है जब वो बालक थे तो ये प्रस्ट आया कि राष्टर धर्म की रक्षा के लिए बड़ी बलिदान की जरुरत है उन्होंने अपने पीता से कहा कि आप से महान आज कौन है ये बलिदान आप दीजिए जब वो पीता बने तो उसी तत्वरता से उन्होंने अपने बेटों को भी राष्ट धर्म के लिए बलिदान करने में संकोच नहीं किया जब उनके बेटों का बलिदान हुआ तो उन्होंने अपनी संगत को देखकर कहा चार मुए तो क्या हुआ जीवत कई हजार अर्थात मेरे चार बेटे मर गए तो क्या हुआ संगत के कई हजार साती हजारों देशवासे मेरे बेटे ही है देश प्रथम नेशन फस को सर्वोपरी रखने की ये परंपरा हमारे लिए बहुत बड़ी प्रेना है इस परंपरा को ससक्त करने की जिम्मेदारी आज हमारे कंदों पर है सातियों भारत की भावी पीडी कैसी होगी यह इस बात पर भी निर्भर करता है वो किस से प्रेना ले रही है भारत की भावी पीडी के लिए प्रेना का हर सोथ इसी धर्ती पर है कहां जाता है कि हमारे देश भारत का नाम जिस बालग भारत के नाम पर पड़ा वो सीहों और दावनावों तक सम्हार करके ठकते नहीं थे हम आज भी धर्म और भक्ति की बात करते हैं तो भक्त राज प्रहलात को याद करते हैं हम दैर्यों और विवेक की बात करते हैं तो बालक दुरू का उदाँ देते हैं हम मृत्यू के देवता यमराज को भी अपने तब से प्रभावित कर लेने वाले नची केता को भी नमन करते हैं जिस नेत्वी नची केता ने बाल्यकाल में यमराज को पूछाता What is that? मृत्यू क्या होता है? हम बाल राम के ग्यान से लेकर उनके शवर्य तक बशिष्टर के आस्रम से लेकर विश्वा मित्र के आस्रम तक उनके जीवन में हम पग पग पर आदर्स देखते हैं प्रभुराम के बेटे लवकुष की कहाने भी हर माँ अपने बच्चों को सुनाती है स्री करस्टर भी हमें जब याद आते हैं तो सबसे पहले काना की वो च्चबी याद आती है जिनकी बौशी में प्रेम के स्वर भी है और वो बड़े-बड़े राक्षगों का संहार भी करते हैं उस पवरानी की यूग से लेकर आदुरी काल तक वीर बालक बाली काएं भारत की परंपरा का प्रतिबीम रहे है लेकिन साथियो आज एक सच्चाई भी मैं देश के थामने दोहरा ना चाहता हूँ साब जादों ने इतना बड़ा बलिदान और त्याक किया अपना जीवन न्योचावर कर दिया लेकिन आज की पीडी के बच्चों को पूछेंगे तो उनमें से जादातर को उनके बारे में पता ही नहीं है दुनिया के किसी देश में ऐसा नहीं होता है कि इतनी बड़ी सौर ये गाता को इस तरह भुला दिया जाए मैं आज के इस पावन दिन इस चर्चा में नहीं जाऊँगा कि पहले हमारे हां क्यों वीर बाल दिवस का विचार तक नहीं आया लेकिन ये जरूर कहूंगा कि अमनाया भारत दसकों पहले हुई एक पुरानी भूल को सुधार रहा है किसी भी रास्ट की पहचान उसके सिध्धान तो मुल्यों और आदर्सों से होती है हमने इस यहाँद में देखा है जब किसी रास्ट के मुल्य बदल जाते हैं तो कुछी समय में उसका भवी से भी बदल जाता है और यह मुल्य सुरक्षी तब रहते हैं जब वर्तमान पीडी के सामने अपने अतीद के आदर्स प्रस्त होते हैं युवाब पीडी को आगे बढ़ने के लिए हमेशा रोल मॉरल्स की जरुवत होती है युवाब पीडी को सीखने और प्रेणा लेने के लिए महान व्यक्तित्म वाले नायक नायकाओं के जरुवत होती है और इसलिए ही हम स्री राम के आदर्सों में भी आस्ता रखते हैं हम भगवान गवतम बुद्ध और भगवान महविर से प्रेणा पाते हैं हम गुरु नावज देवजी के वाणी को जीने का प्रयास करते हैं हम महरणा प्रताप और छच्च्रपती सिवाजी महाराज जैसे वीरों को बारे में भी पढ़ते हैं इसलिए ही हम विविन्न जेंतिया हम विविन्न जेंतिया मनाते हैं सैक्रों हजारों वर्ष पुरानी गटनाओं पर भी परवों का आयोजन करते हैं हमारे पुर्वजों ने समाज की जरुरत को समझा था और बारत को एक ऐसे देश के रुप में गड़ा जिसकी संस्कृती परवों और मान्यताओं से जुड़ी है आने वाली पीडियों के लिए यही जिम्मेदारी हमारी भी है हमें भी उस चिंतर और चेतना को चिरंतर बनाना है हमें अपने वैचारी प्रवा को अक्षून रखना है इसलिए आजादी के अमृत महोसों में देश स्वादिन्ता समगराम के इत्यास को पुनर जिवित करने के लिए प्रयास कर रहा है हमारे स्वाधिन्ता सेनानियों के विरांगनाओं के आदिवासी समायत के योगदान को जन जन तक पहुँचाने के लिए हम सब काम कर रहे हैं वीरबाल दिवस जैसी पुन्यती थी इस दिशा में प्रभावी प्रकास तंब की भुमिका निभाएगी साथियों मुझे खुशी है कि वीरबाल दिवसे नई पीड़ी को जोड़ने के लिए जो क्वीज कंपेटिशन हुआ जो निमंद प्रतियोगी था हुई उसमें हजारों युवाउंने हिस्सा लिया है जम्मु कश्मीर हो डप्षिन में पुड़ी चोरी हो पूरम में नागालेन हो पस्सिम में राजस्तान हो देश का कोई कोना ऐसा नहीं है जहां के बच्चों ने इस प्रतियोगीता में हिस्सा लेकर के साफ जादो के जीवन के विशे में जानकारी नली हो निमंद नली खा हो डेश के विबिन स्कुलों में भी साफ जादों से जुड़ी कई प्रतियोगीता है हुई है वो दिन दूर नहीं जब किरला के बच्चों को वीर साहब जादों के बारे में पता होगा 39 के बच्चों को वीर साहब जादों के बारे में पता होगा साथियो हमें साथ मिलकर वीर बाल दिवस के संदेश को देश के कौने कौने तक लेकर जाना है हमारे साहिब जादों का जीवन उनका जीवन ही संदेश देश के हर बच्चे तक पोचे वो उनसे प्रेणा लेकर देश के लिए समर्पित नागरिक बने हमें इसके लिए भी प्रयास करने मुझे भी स्माथ है हमारे एक जुट प्रयास समर्थ और विक्सित भारत के हमारे लक्ष को नई उर्जा देंगे मैं फिर एक बार वीर्च साहिब जादों के चर्णों में नमन करते हुए इसी संकल्प के साथ आप सभी कारदे से बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ